गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कल हमने दीर्घ संधि के बारे में पढ़ा था। आज हम आज की क्लास में गुण संधि पढ़ेंगे। गुण संधि में लिखा है गुण संधि। गुण संधि किसे कहते हैं? जब दो संधि, जब संधि करते समय ए आ के साथ ई ई हो तो ए बनता है। जब ए आ के साथ उ ऊ हो तो ओ बनता है। जब ए आ के साथ री हो तो अर बनता है। यह है गुण संधि कहलाती है। अब मैंने एक ब्रैकेट के अंदर ए आ प्लस ई ई बराबर ए लिखा है। इसका मतलब समझ लें, ए का ए के साथ ई हो तो ए बनेगा, ए के साथ बड़ी ई हो तो ए बनेगा, आ के साथ छोटी ई हो तो ए बनेगा, आ के साथ बड़ी ई हो तो भी ए बनेगा। ये समझ गए आप। इसके बाद देखें इसके एग्जाम्पल। यथा जैसे बाल प्लस इंदु शब्द है, ये दो शब्द हैं बाल प्लस इंदु। तो बाल में लय में ए आया और इंदु में ई आया प्लस के निशान के बाद, इन दोनों को मिलाने से ए बना। तो हम यहाँ जब पूरा शब्द बनाएंगे इसका तो क्या होगा, बाल, बाल तक तो ज्यों का त्यों आ जाएगा, और ए है ये, ये ए की मात्रा इसके ऊपर लगा दी, और जो ई के ऊपर अनुस्वार था वो अनुस्वार इसके ऊपर लग जाएगा, और लास्ट में क्या है, दू, ये दू इसके साथ में जोड़ करके पूरा शब्द बनेगा बालेंदु। इसी क्रम में दूसरा शब्द है शुभ प्लस इच्छा। दो अलग अलग शब्द हैं, इनमें भय में ऐश्वर है और आगे प्लस के बाद में ई है, ये ई है और ये भय में ए है, ए और ई दोनों को लेकर के बना ए। मैंने ऐसा ही बताया कि किस तरह से मिलाने से क्या बनेगा, तो ए बना। अब पूरा शब्द बनाने के लिए क्या होगा, शुभ तो ज्यों का त्यों आ गया, एक ही मात्रा है वो ये इसके ऊपर लग गई, और उसके बाद में ये ई तो हमने प्रयोग में ले लिया, इसके बाद बचता है आधा च और छा, ये इसके साथ जोड़ दिया, पूरा शब्द बना शुभेच्छा। इसी क्रम में तीसरा एग्जाम्पल देखें। तीसरे उदाहरण में भी ऐसी बात है, तय लिखा हुआ है, स्वर क्या हुआ, ए हुआ, प्लस का निशान आ गया, आगे स्वर कौन सा है, ई, ई को लगा दिया, दोनों को मिलाकर के सूत्र के हिसाब से क्या बना? ए। जब पूरा शब्द की रचना करेंगे तो क्या लिखेंगे? जित तक तो पूरे आ जाएँगे, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जित आ गया। और इसके बाद में ये मात्रा बनानी है ए की, तो इसके ऊपर आ जाएगी मात्रा, जीते हो गया। और ये ई के ऊपर जो अनुस्वार है वो यहाँ से उठा के इस ते के ऊपर रख देंगे, जीते। और इसके आगे क्या शब्द लिखा है? छोटी द्री और ये, छोटी द्री और ये यहाँ इसके साथ ऐसे मिलाते हुए ये पूर्ण वाक्य बनता है जीतेंद्रिय। इसी क्रम में नेक्स्ट देखें, गज में क्या है? ए स्वर है, प्लस के निशान के बाद में ई है, दोनों को मिलाकर के क्या बनेगा? ए बनेगा। अब इसका शब्द देखें कौन सा बनेगा। गज तो पूरा लिख देंगे, गज तक तो कोई दिक्कत है नहीं आपको। और इसके बाद मात्रा बनी इस ए की, तो ऊपर लगाएँगे गजे। ये विसर्ग दिखता है आपको अनुस्वार, ये अनुस्वार इसके ऊपर यहाँ बैठ जाएगा। और आगे क्या बचा हुआ है हमारा? द्रय, तो यहाँ द्रय लिख देंगे। पूरा शब्द क्या बना? गजेंद्र। इसके बाद नेक्स्ट देखें, मानव में ए है स्वर हमारा, प्लस के निशान, उसके बाद ई, ई आ गया। इन दोनों को मिला के बना सूत्र के हिसाब से ए। शब्द को पूरा करो, मानव पूरा लिख देंगे, मानव, उसके बाद ए की मात्रा लगाएँगे, मानवे हो जाएगा। ये अनुस्वार मैंने बताया, अनुस्वार ज्यों का त्यों इसके ऊपर आ जाएगा, मानवे। और अंत में क्या है? द्रय है, तो द्रय यहाँ लिख करके पूरा शब्द बनेगा मानवेंद्र, मानवेंद्र शब्द हुआ। इसी तरह से ये ये ऐसे चलते जाएँगे। इसके बाद मैं नंबर दो का एग्जाम्पल बताता हूँ। दो में आ के साथ उ है तो ओ बनेगा, आ ए के साथ बड़ा उ है तो भी ओ बनेगा, आ के साथ छोटा उ है तो भी ओ बनेगा, और आ के साथ बड़ा उ है तो भी ओ बनेगा। इसका एग्जाम्पल देखें, ज्ञान प्लस उदय, ज्ञान में न में ऐश्वर है, दिखता है आपको, और प्लस के निशान के बाद में उ है, ये उ, उ लगा दिया उ स्वर, दोनों को मिला के क्या बनेगा सूत्र के हिसाब से? ओ बना। तो हमें ज्ञान शब्द का जब पूरा शब्द बनाएँगे तो ज्ञान, ज्ञान तक तो ज्ञान लिख ही देंगे, ज्ञान का ज्ञान, और ओ की मात्रा लगाएँगे, ये ओ की मात्रा यहाँ से लगी है ज्ञानो, और आगे द और ये बचा हुआ है, द और ये मैंने साथ में जोड़ दिया, पूरा शब्द बना ज्ञानोदय। इसी तरह से पुरुष का एक एग्जाम्पल देखें, पुरुष में स है स्वर आया ए प्लस छोटा उ, दोनों को मिला के हमें क्या बनाना? सूत्र के हिसाब से ओ। अब वाक्य की इस शब्द की रचना करेंगे। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। पू, रू और से, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए आपको। अब इसके ऊपर ओ की मात्रा लगा दो। नियमानुसार ओ है इसलिए ओ की मात्रा लगा दी। और अंत में चित शब्द है, ये ऊ तो हमने प्रयोग में ले लिया, चित शब्द है वो चित यहाँ इसके साथ और जोड़ देंगे तो पूरा वाक्य बना पुरुषोचित। इसी तरह से ये है, अभ्यास करके देख लेना। जिन जिन शब्दों का क्रम बनाया मैंने ऐसे ऐसे एग्जाम्पल आपको दिए, आप समझ करके कर सकते हैं। इसके बाद देखें एग्जाम्पल नंबर तीन, ए आ के साथ री हो तो अर बनेगा। तो इसमें ए के साथ री हो तो अर बनेगा, आ के साथ री हो तो अर बनेगा। जैसे एक एग्जाम्पल है ब्रह्म ऋषि, ब्रह्म में मैं का यहाँ ए हो गया और प्लस के निशान के बाद री आ गया, दोनों को मिला के हमें क्या बनाना? अर। तो शब्द बनेगा ब्रह्म तक तो ज्यों का त्यों आ ही गया, और ये सी शब्द है, ये सी शब्द यहाँ आ गया, और ब्रह्म में ए हुआ और रे जो है वो इसके ऊपर लगा दिया, अर शब्द हमने इस तरह से व्यवस्थित कर दिया। तो ये हमारा एग्जाम्पल नंबर तीन का उदाहरण है। समझ में आ गया। इसी तरह से दूसरा एग्जाम्पल है इसका, सप्त और ऋषि लिखा हुआ है, तो सप्त में तय में क्या हुआ? ए हुआ और प्लस के निशान के बाद री आ गया, दोनों का अर बनना है। तो सप्त तो ज्यों का त्यों यहाँ तक आ ही जाएगा सप्त, और उसके बाद में ऋषि का री तो हमने प्रयोग में ले लिया, सी को यहाँ से उठाएंगे, इसके पीछे जोड़ देंगे सी, तो सप्त सी बना। अब अर में तय का तय में ए तो आ ही गया, यहाँ ए तो आ ही गया, और अब ये रे जो है वो हलंत है, इसलिए हम इस रे को ऊपर लगा देते हैं, इसलिए सप्तऋषि बना। इसी क्रम में सभी छात्रों को जो बताया है वो अच्छा समझ में आ गया होगा। अब गुण संधि का मैंने एक ये मॉडलिंग और बना के आपको पेश किया है, आप इसको अच्छे से समझ लें और इन जो एग्जाम्पल बताए हैं उनको करने का अभ्यास करें। और अभ्यास के लिए मैं कुछ और आपको इसके अलावा एग्जाम्पल सामग्री और भेज रहा हूँ, उनको भी सबमिट करके साथ में लेकर के अपनी नोटबुक में नोट कर देना। धन्यवाद।